नमस्कार आप देख रहे थे बीकिनुच मैं थार आजर कुमार सिंग मैं भी मवजोग थाँ खड़िया परयोजने आवासी परिशन अंतरगत जैसा कि आप देख रहे नार्दन कोल्पील निम्टेड कड़िया परयोजने लिखा हुआ है और यह है आवासी परिशन ये निरिमल चाया सहीड, सहजयोग, ध्यान केंद्र ये सामने है और इसके सामने में जो है ये एक गेट बना हुआ है ये देख रहे हैं लाखो रुपी लगा करके इस गेट को बनाया गया होगा एंसियल खडिया परियोजना के द्वारा और इस गेट को बनाने के बाद आगे से बैरिकटेट करके बेल्डिंग करके ये पर्मामेंट इस गेट को बंद कर दिया गया है मज़े की बात ये है कि जब इस गेट को बंद ही करना था एक छोटा ही गेट बनाना था तो इतना बड़ा गेट बना करके और जो है इसमें ताला बंद कर देना आगे से वेरिकटेट करके वेल्डिंग करके पर्मामेंट बना देना बगल में जो है गाड के लिए एक पोस्ट बना देना और उस गाड पोस्ट रूम का जो है यह हालत देख लिजिए यह खीडकी के दरवाजे और सीशे सब गाइब हैं और यह गाड पोस्ट है और इस गाड पोस्ट की हालत देख लिजिए यह छट का जो है यहां कुछ लिखा हुआ है इसको भी हम आपको पढ़वा दें यह जी आई सी गेट बंद होने का समय लिखा है समय है नहीं रात्री 11 बज़े से सुबा चार बज़े तक लेकिन उसके बाद भी यह सालों से जे गेट कुला नहीं है जबकि इसका समय अवधी बताया गया कि लागो रुपिया का खर्च जो है इंसे पर्योजना को हुआ होगा और पगल में एक फोटा सा गेट जो ही बना हुआ है और इसी गेट पर साइद यह लिखा हुआ है कि जी आई सी गेट बंद होने का समय रात्री 11 बज़े से सुबाश चार बेल तक है साइद यह रात में ज लिए जो है इस गेट को बंद कर दिया गया है तो आखिर इतने बड़े गेट में खर्चा करके इस गेट को बनाने का उसे सिख्या था यह एक तरह से देखा जाए तो यह पर्योजना के पैसे की पूर्ण रूपेन यह बरबादी है और नहीं तो क्या है